आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, सो इस वीडियो में हम अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, that is stupas. तो पिछले वीडियोस में हमने देखा था बुद्धिज़्म और बुद्धिज़्म के फ़िलासफ़ीज़ के बारे में, बुद्धा की लाइफ के बारे में, और उससे पहले हमने जैना ट्रेडिशंस और महावीरा के बारे में थोड़ा सा पढ़ा था, और उससे पहले हमने देखा था कि कैसे हम सांची स्तूपा को आगे आने वाले वीडियोस में एक्सप्लेन करेंगे। तो इस वीडियो में हम स्तूपा को एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो स्तूपा हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। सबसे पहला स्तूपा के बारे में जानेंगे, what is it about, why were they built and the structure, कि स्तूपा, अ, किस बारे में, किस, किस लिए बनाए जाते थे, क्या रीज़न था उनको बनाने का, और उनका स्ट्रक्चर किस तरीके से है। तो इस तरीके से हम stupas को पढ़ेंगे डिफरेंट थ्री पार्ट्स में। सबसे पहले मैंने यहाँ पे स्तूपा का एक पिक्चर शो करा है। It's a label diagram of stupa. Stupa इस तरीके का दिखता है, उसका एक ऐसा माउंड होता है, माउंड होता है। सो, ये जो आपको यहाँ पे ब्राउन कलर की बड़े-बड़े वो दिख रहे हैं ब्रिक्स में, ये इसकी रेलिंग्स होती हैं स्तूपा की जो उसको, अ, सराउंड करती हैं। जो यहाँ पे जो मा-, माउंट को सराउंड करती हैं रेलिंग्स, उसे हम मेधी कहते हैं। This is known as मेधी, यहाँ पे लिखा है। और जो ये जो रेलिंग्स हैं यहाँ पे स्टोन की, जो पूरे स्तूपा को इंसर्कल करती हैं, उसे इंक्लोजर वॉल कहा जाता है। Now this, this gateway, ये जो गेटवेज होते हैं हमारे जो सराउंड करते हैं, अ, स्तूपा को, उसे तोराना कहते हैं। Torana are the gateways of the stupa. जो ये ओवल शेप में यहाँ पे जो सर्कल में, अ, शो कर रखा है स्तूपा का, इसे अंडा कहा जाता है। This thing जो ये ब्रिक की बनी हुई है, ये स्क्वायर में भी हो सकती है और ये ओवल शेप में भी होती है। इसकी शेप हर जगह डिफर करती है। इसको क्या कहते हैं हम? इसको हर्मिका कहा जाता है। और ऊपर जो ये आपको तीन छतरी जैसी चीज़ें दिख रही हैं, इसे छतरा कहा जाता है या फिर छतरी भी कह सकते हैं। तो ये एक ब्रीफ, अ, डायग्राम है हमारे स्तूपा का कि स्तूपा किस तरीके से दिखता है, क्या उसमें हमारे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। जैसे मेन पार्ट्स का तोराना है, Torana is the gateway, anda is the oval shape that is the mound, and this is enclosure wall railing, and the, uh, जो रेलिंग आपके, अ, माउंट को सराउंड करती है उसे मेधी कहा जाती है। हर्मिका इंपॉर्टेंट है, छतरी इंपॉर्टेंट है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स हमारे स्तूपा के हैं। अब ये किस बारे में है, what is it about, what are the stupas about, मतलब प्लेसेस वर रिगार्डेड सेक्रेड। तो वो सारी जगहें जहाँ पे भी आपको स्तूपा दिखेंगे, जहाँ पे भी आपको इस तरीके की लेबल डायग्राम, आपको ऐसे डायग्राम्स दिखेंगे, तो ये सारी जगहें वो हैं जो बहुत सेक्रेड, रिलीजियस मानी जाती हैं। They are considered religious. जैसे हमारे उसमें टेम्पल्स होते हैं, ऐसे बुद्धिस्ट के उसमें stupas होते हैं। This is an example of stupa. ये इंडिया में स्तूपा नहीं है, it is somewhere located in South East Asia. कोई साउथ ईस्ट एशिया कोई एक स्तूपा है।
Now Stupas include sites with special trees और unique rocks और sites of awe inspiring natural beauty. तो जो स्तूपा है वो किन किन जगहों पे लोकेटेड होते हैं? वो कुछ ऐसी जगह पे लोकेटेड होते हैं जहाँ पे कुछ स्पेशल ट्रीज हैं, कुछ ऐसे ट्रीज जो कि सिर्फ कुछ स्पेसिफिक एरियाज में पाए जाते हैं, या फिर जहाँ के रॉक्स बहुत यूनिक होते हैं और जिसकी जो नेचुरल ब्यूटी होती है वो बहुत इंस्पायरिंग होती है। जैसे जो हमारा सांची स्तूपा है, it is located in Bhopal, तो उसके जो रॉक्स हैं वो अपने आप में काफ़ी यूनिक हैं and the area surrounding the Sanchi stupa is very inspiring, मतलब वो बहुत सुंदर है। तो These sites with small shrines attached to them were sometimes described as chaityas. तो अब जो ये stupas होते हैं इनके साइड में कुछ श्राइन्स होते हैं। श्राइन्स मतलब कुछ ऐसी वर्शिपिंग प्लेसेस होती हैं जिसे हम चैत्यास कहते हैं। तो जहाँ पे जैसे सपोज यहाँ पे हमारा स्तूपा है तो इसके बगल में ही हमारे कुछ छोटे से श्राइन होते हैं जो कि एक वर्शिप वर्शिपिंग प्लेस होती है। It's a worshipping place जिसे हम क्या कहते हैं, चैत्यास। तो स्तूपा के बगल में वर्शिपिंग प्लेसेस होती थी जिसे हम चैत्यास कहते हैं। अब chaitya is derived from the word chitta. Chaitya किस वर्ड से डिराइव्ड है? It is derived from the word chitta, जिसका मतलब होता है it's a funeral pyre, जहाँ पे आग, जहाँ पे आग लगाई जाती है, मतलब जहाँ पे डेड बॉडीज को जलाया जाता है। तो चैत्या कुछ इस तरीके का दिखता है। It's a kind of a hall जहाँ पे हमारी सारी रिलीजियस मीटिंग्स हुआ करती थी। यहाँ पे भी आपको देखो जैसे दिख रहा है एक अंडा, एक स्तूपा के फॉर्म में ही यहाँ पे चीज़ बनी हुई है। तो इस तरीके के यहाँ पे असेंबलीज हुआ करती थी, रिलीजियस असेंबलीज, जहाँ पे प्रीचिंग्स चलती थी, टीचिंग्स चलती थी। Now, Buddhist literature mentions several chaityas and also describes places associated with Buddha's life, where he was born, Lumbini, where he attained enlightenment, Bodh Gaya, where he gave his first sermon, Sarnath, and where he attained Nibbana, Kusinagara. तो बुद्धिस्ट लिटरेचर जो वेरियस टेक्स्ट हैं, अब बुद्धिस्ट टेक्स्ट को क्या कहा जाता है? They are known as Tipitakas. ये हमने पिछले दो वीडियोस में पढ़ा था कि बुद्धिस्ट टेक्स्ट तिपिटाकास होते हैं, that is they are divided into three parts, that is Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka and Abhidhamma Pitaka. तो जो बुद्धिस्ट लिटरेचर है वो काफ़ी इस तरीके के चैत्याज मेंशन करते हैं, मतलब chaityas are mention in various Buddhist text. और वो क्या डिस्क्राइब करते हैं? They also describe about the places जो कि बुद्धा की लाइफ से डायरेक्टली एसोसिएटेड हैं। जैसे बुद्धा कहाँ बॉर्न हुए थे? He was born in Lumbini. उन्होंने इनलाइटनमेंट कहाँ अटेन करा था? बोध गया में। उन्होंने अपना फर्स्ट सरमन कहाँ दिया था? फर्स्ट सरमन मतलब फर्स्ट रिलीजियस स्पीच कहाँ दी थी? सारनाथ में। और उन्होंने निब्बाना कहाँ अटेन करा था? कुशीनगरा में। निब्बाना मतलब मोक्ष, मैंने बताया था पिछले वीडियो में, मोक्ष एंड पीस। तो ये सारी प्लेसेस हमारे उन लिटरेचर, उन टेक्स्ट में मेंशन करी गई हैं और चैत्याज भी मेंशन्ड है।
अब हम ये देखेंगे कि वाई वर stupas बिल्ट। अभी तक तो हमने पढ़ा स्तूपा के बारे में कि स्तूपा होता क्या है, किस तरीके का दिखता है और उसमें क्या क्या पार्ट्स होते हैं। अब हम देखेंगे कि stupas क्यों बनाए जाते थे। Now inscriptions found in the railings and pillars record donation grants. अब जो स्तूपा बनाए गए हैं और जो स्तूपा के आसपास जो उसको रेलिंग्स सराउंड करती हैं, जैसे अभी मैंने दिखाई थी आपको स्टोन रेलिंग्स, ये वाली जो रेलिंग्स हैं, ये जो रेलिंग्स हैं, इसमें काफ़ी सारे हिस्टोरियंस को इंस्क्रिप्शंस मिले। जैसे मैंने इस पिक्चर पे आपको दिखा रखा है, ये जो एक एक छोटे सा एक एग्जाम्पल है एक रेलिंग का जिसमें इंस्क्रिप्शंस लिखी गई हैं। अब ये जो इंस्क्रिप्शन है it is written Brahmi text. कौन सी टेक्स्ट में मैंशन है? ब्राह्मी टेक्स्ट में लिखी गई है, ब्राह्मी टेक्स्ट तो इसमें लिखी गई है। तो ये जो ब्राह्मी टेक्स्ट को जब हमने डिसाइफर करा, डिसाइफर मतलब डिकोड करा, ये कोडेड लैंग्वेज जब हमने इस लैंग्वेज को डिकोड करा तो हमने देखा कि ये सारे डोनेशन ग्रांट्स मेंशन है। अब उस समय these donations were made by kings such as Satavahanas. तो उस समय सतवाहनास किंग्स थे, तो जितने भी जो राजा लोग थे, चीफ्स लोग थे, जितने भी रिच लोग थे, वो लोग ग्रांट्स देते थे, वो लोग डोनेशंस देते थे। जैसे डोनेशन उन्होंने दे दिया in the form of temple, temple के फॉर्म, टेम्पल के कंस्ट्रक्शन में उन्होंने डोनेशन दिया, या फिर एक वेल कंस्ट्रक्ट करा कोई एक विलेज में, या ऐसी चीज़ें, ये सब उन्होंने यहाँ पे मेंशन करी है। मतलब उनकी सारी अच्छाइयाँ लिखी गई हैं कि हमने इतना डोनेट करा था इस गांव में, हमने इतना काम करा था, हमने अपने राज्य में ऐसे करा था, हमारी इकोनॉमी ऐसी थी। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे मैंशनड है। इनके थ्रू हमें थोड़ा बहुत पता भी चलता है उस समय के किंगडम्स के बारे में, जैसे फॉर एग्जांपल सतवाहनास के बारे में। ये भी एक रेलिंग है जहाँ पे बुद्धा का स्कल्पचर दिखाया गया है। Now, hundreds of donations were made by women and men who mentioned their names, bhikkhus and bhikkhunis, towards building these monuments. So, अब क्या है, बहुत सारे डोनेशंस इन रेलिंग से मेंशन है। काफ़ी सारी औरतों ने और आदमियों ने भी इसमें अपने नाम भी मेंशन करे हैं कि हमने इतना दिया था, मैं मतलब मेरा नाम ये है, ऐसा है। और काफ़ी सारे भिक्खुस और भिक्खुनीज, भिक्खुस भिक्खुनीज कौन है? वो लोग जो कि मॉन्क्स एंड नन्स है ऑफ the Buddhism. तो उन्होंने भी काफ़ी सारे कॉन्ट्रीब्यूशन करे थे in building these monuments. Now what are the structure structure of stupa. अब स्तूपा का स्ट्रक्चर हम देखेंगे। अभी तक हमने देखा था कि स्तूपा क्यों बनाए जाते हैं, आ, उनका रीज़न क्या है स्तूपा बनाने का, और क्या स्तूपा मतलब उनके बारे में थोड़ा सा हमने जाना कि लेबल डायग्राम्स हमने देखा, लेबल डायग्राम हमने देखा कि उसके कौन कौन से पार्ट्स उसे स्तूपा में बनाते हैं। अब हम देखेंगे कि स्तूपा का स्ट्रक्चर क्या है। Now the stupa is a Sanskrit word originated as a simple semicircular mound of earth later called anda. तो स्तूपा एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब होता है एक माउंड जो कि अर्थ से निकल कर आता है। ये अर्थ है आपकी और यहाँ से एक ऐसा माउंड निकल कर आता है, इसे अंडा कहा जाता है।
ठीक है? तो ये आपका स्क्वायर शेप है, ये अंडा है। Now gradually it evolved a more complex structure balancing round and square shapes. अब ज़रूरी नहीं है कि ये हमेशा ओवल शेप में ही ओरिजिनेट हुआ हो, ये काफ़ी सारे राउंड और स्क्वायर शेप्स में भी इमर्ज हुआ है। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है कि स्क्वायर हल्की सी स्क्वायर शेप है और एग्जैक्टली सर्कल भी नहीं है, ये हल्की सी स्क्वायर शेप है। Now Above the anda was the Harmika, a balcony-like structure that represented the abode of the gods. अभी जैसे हमने ऊपर वाले स्ट्रक्चर में देखा था यहाँ पे, देखो ये आपका अंडा है और यहाँ पे अंडा के जस्ट ऊपर आपको हर्मिका दिखेगा। तो हर्मिका एक बालकनी लाइक स्ट्रक्चर है, मतलब एक तरीके का आपको बालकनी जैसे दिखेगी। तो इस बालकनी का जो मेन मतलब उसका लोग कैसा मान सोचते थे कि वो लोग सोचते थे कि it is an abode of the gods, मतलब अबोर्ड मतलब जहाँ पे भगवान रहते हैं। तो ये एक अबोर्ड माना जाता है गॉड्स का, क्योंकि सबसे टॉप में है। Now this is a diagram, एक और डायग्राम है स्तूपा का, थोड़ा सा क्लैरिफाई करने के लिए। तो arising from the Harmika was a mass called the yashti, often surmounted by chhatri और अम्ब्रेला। अब ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ना, ये छतरी है, ये यहाँ पे तीन आपको छतरी शेप में दिख रहा है, तो ये इसको यष्टि कहा जाता है या फिर छतरी भी कहते हैं। इस पूरे एरिया को हम कहते हैं यष्टि, ये यष्टि है। और जो ये तीन जो ये इन्होंने बना रखे हैं इनको हम कहते हैं छतरी। और ये जो इसके आसपास एरिया है इसे कहा जाता है हर्मिका। हर्मिका जिसको कि भगवान की रहने की जगह भी ये लोग मानते हैं। Around the mound was a railing separating the sacred space from the secular world. अब मैंने यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो डायग्राम में है इसके आसपास आपने रेलिंग्स देखी है। ये जो रेलिंग है, इस रेलिंग का, का मतलब क्या है कि ये जो इस जगह को मानते हैं, ये वाली एरिया, इस पोर्शन को ये लोग बहुत ही रिलीजियस मानते हैं। क्या मानते हैं? इसको सेक्रेड माना जाता है, प्योर माना जाता है, सेक्रेड माना जाता है। और जो ये वाली रेलिंग है, ये रेलिंग मानी जाती है हमारी आउटर वर्ल्ड, सेक्युलर वर्ल्ड। तो ये एक तरीके का यहाँ पे दिखा रखा है कि जो ये वाला वर्ल्ड है इस वाले वर्ल्ड से बहुत डिफरेंट है, मतलब sacred world is different from the outer world. ये एक डिफ्रेंसिएशन शो कर रखा है इसमें। तो ये एक स्तूपा का एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है। Now worshippers entered through the eastern gateway and walked around the mound in a clockwise direction, keeping the mound on the right, imitating the sun's course through the sky. अब worshippers कैसे एंटर करते थे स्तूपा के अंदर? जैसे कि यहाँ पे चार गेटवेज होते हैं, चार तोराना होते हैं, ये चार तोराना है आपके, चार तोराना, यहाँ पे आपका बीच में स्ट्रक्चर है। तो जो ईस्टर्न साइड का गेटवे होता था that is this side, इस तरफ से वर्शिपर्स एंटर करते थे, they used to enter from here. और वो माउंट में कैसे घूमते थे? In a clockwise direction. Clockwise direction में वो पूरा चक्कर लगाते थे। और वो किस तरीके से चक्कर लगाते थे? जैसे कि ऊपर स्काई में आपका सन है, उसको फॉलो करते हुए वो लोग चलते थे। तो एक तरीके का ये रिलीजियस रिलीजियस पॉलिसी थी, एक रिलीजियस बिलीफ था कि यहीं से हम एंट्री लेंगे और ऐसे चक्कर लगा के ही सीधा जाएँगे। और इसका डायरेक्ट उन्होंने इम्पैक्ट मतलब डायरेक्ट उन्होंने जो इन्फ्लुएंस शो करा वो किससे करा कि स्काई में जैसे सन है, उसी को फॉलो को फॉलो करते हुए उसी की डायरेक्शन में हम लोग पूरा सर्कल करेंगे। Now later the mound of the stupa came to be elaborately carved with niches and sculptures as at Amravati and Shah Jahan ki Dheri in Peshawar, Pakistan. बाद में क्या हुआ, जो ये स्तूपा का जो माउंट है, ये जो जो माउंट है, अंडा है जिसे हम कहते हैं, ये धीरे धीरे क्या हुआ, पहले ये प्लेन बनता था, लेकिन थोड़े कुछ टाइम बाद जब स्तूपा, जब हमारा टाइम आगे बढ़ता गया तो इसको लोग कार्व करने लगे, इसको थोड़ा थोड़ा सा कार्व करने लगे, थोड़ा थोड़ा स्कल्पचर इसमें ऐड करने लगे। तो जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स हमारे ऐसे स्तूपा के हैं, जैसे सबसे पहला अमरावती और दूसरा हमारा है शाहजहाँ की ढेरी जो कि पेशावर पाकिस्तान में है। और ये हमारा एक सांची स्तूपा का एग्जाम्पल है। सांची स्तूपा जो कि कहाँ पे लोकेटेड है, it is located in Bhopal. तो आप देख रहे हैं जैसे ये तोराना आपको दिख रहा है, ये तोराना, ये गेटवे से सारे, ये इधर गेटवे है, ये इधर गेटवे है, एक ये गेटवे है, उस तरफ गेटवेज हैं। तो ये पूरा प्रॉपर आपका स्तूपा का स्ट्रक्चर था। अब हम ये देखेंगे कि why did Sanchi survive while Amravati did not. अब दो Stupas को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है इंडिया में। सबसे पहला है सांची स्तूपा और दूसरा है अमरावती स्तूपा। लेकिन सांची स्तूपा अपने आप में बहुत यूनिक, अपने आप में बहुत यूनिक माना जाता माना जाता है, क्योंकि जो अमरावती स्तूपा है वो अभी तक हमको एक रिमेन्स, मतलब उसका एक प्रॉपर स्तूपा की तरह फाउंड नहीं हुआ है, वो बहुत डिस्ट्रॉय हो चुका है, मतलब वो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो इसीलिए हम इस स्तूपा को, मतलब ये इम्पोर्टेंट तो है और ये सबसे लार्जेस्ट भी है, लेकिन ये डिस्ट्रॉयड है, उसकी प्रॉपर फॉर्म में हमें अवेलेबल नहीं है। बल्कि और जो सांची स्तूपा है, सांची स्तूपा बहुत अच्छी फॉर्म में है, एक अच्छे से खड़ा हुआ है और उसका हमें स्ट्रक्चर अच्छे से दिखता है और सारे इंस्क्रिप्शंस में अच्छे से मेंशन्ड है, सारे गेटवेज अच्छे से हैं। तो हम रीज़न देखते हैं कि अमरावती क्यों नहीं सर्वाइव कर पाया। Now, Amravati was discovered before scholars understood the value of finds and realized how critical it was to preserve things where they had been found instead of removing them from the site. अब अमरावती कब डिस्कवर हुआ था? अमरावती तब डिस्कवर किया गया था जब स्कॉलर्स ने समझा कि ये चीज़ें प्रिजर्व करना कितना इम्पोर्टेंट है। तो उससे पहले हमारा अमरावती डिस्कवर हुआ था, मतलब उससे पहले किसी को ये था ही नहीं कि हम इसको प्रिजर्व करें और संभाल के रखें, ये कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसीलिए शायद ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि अमरावती डिस्ट्रॉय हुआ। अगर शायद उसी समय उसको प्रिजर्व करके रखते तो अमरावती अभी अपनी एक ओरिजिनल फॉर्म में हमारे सामने होता, प्रिजर्व्ड रहता। वेयर एज सांची स्तूपा तब डिस्कवर हुआ जब हमको थोड़ा समझ में आया कि हमें अपना एंशिएंट इंडिया को, कल्चरल हिस्ट्री को प्रिजर्व करके रखना चाहिए।
Now Sanchi stupa was discover देखें डिस्कवरी कब हुई? सांचा, सांची की स्तूपा सांची स्तूपा की डिस्कवरी हुई है 1818 में वेरस अमरावती की डिस्कवरी हुई है 1796 में। तो आप देख रहे हैं 1796 में इसको डिस्कवर करें that is eighteen century पूरी एटीन सेंचुरी हो गई है। और ये आपके 1818 में हुआ है, जिसे नाइनटीन सेंचुरी हो गई है। ये आपका अमरावती स्तूपा ऐसा नहीं है, ये बस एक पिक्चर पिक्चर्सली शो करा गया है। ऐसा नहीं है अब अमरावती स्तूपा पूरे आपको रेन्स में दिखेगा रून्स में दिखेगा। Now, three of Sanchi's gateways were still standing while the fourth was lying on the spot where it had fallen and the mound was in good condition. अब सांची हमें कैसे मिला? सांची हमें मिला उसके हमें तीन गेट्स मिले थे सांची स्तूपा के पहले और एक गेट जो था उसका गिरा हुआ था लेकिन वो गिरने के बाद भी अपनी प्रॉपर कंडीशन में था और जो माउंट था जो अंडा था वो भी उसकी अपनी प्रॉपर पोजीशन पे था। ये जो अंडा था ये भी प्रॉपर पोजीशन पे था। तो इसीलिए सांची स्तूपा अच्छे से फिर से रिकंस्ट्रक्ट हो पाया। Now even the suggestions were made to take the gateway to either Paris or London. अब जो ये गेटवे जो गिरा हुआ था ऐसा उस समय कहा जा रहा था कि इस गेटवे को पेरिस लेके जाएँगे या लंदन लेके जाएँगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ वो वहीं पे रहा। Now, whereas Maya Chaitya at Amravati is now just an insignificant little mound totally denuded of its former glory. अब देखो ये है आपका महाचैत्य एट अमरावती ये आपका अमरावती स्तूपा है ये अब ऐसा दिखता है कुछ कितने मतलब एकदम खराब हो चुका है मतलब टूट ही चुका है अच्छे से तो ये एक स्तूपा जैसा लगता भी नहीं है। तो लेकिन सबसे लार्जेस्ट स्तूपा इसी को ही माना जाता है, सबसे बड़ा स्तूपा हमारा यही है। लेकिन सांची स्तूपा अच्छे से रिकंस्ट्रक्टेड है, उसके चारों गेटवेज हैं और उसको अच्छे से हमने प्रिजर्व करके रखा हुआ है तो इसलिए सांची स्तूपा हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। इससे हमारा यहाँ पे स्तूपा का स्ट्रक्चर और स्तूपा का सिग्निफिकेंस ख़त्म होता है। अब जो नेक्स्ट वीडियो हमारी आएगी उस नेक्स्ट वीडियोस में हम देखेंगे कि आ, कैसे हम मतलब आगे कि जो हमारे ट्रेडिशन है कैसे उसका स्कल्पचर है और बुद्धिस्ट और जैना के स्कल्पचर्स किस तरीके से वो बुद्धा को शो करते हैं क्या क्या सिंबल्स हैं क्या क्या वॉल पेंटिंग्स हैं वो सारी चीज़ें हम आगे आने वाली वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।